डेनमार्क में सार्वजनिक जगहों पर कुरान जलाने पर बैन लगा दिया गया। न्यूज एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक मुस्लिम देशों ने तनाव कम करने के लिए गुरुवार को डेनमार्क की संसद ने ये फैसला लिया। न्याय मंत्री पीटर हमलगार्ड ने बताया, जुलाई के बाद से ऐसे 500 से ज्यादा प्रदर्शन हुए जिनमें कुरान या झंडे जलाना शामिल था। इनकी वजह से डेनमार्क के दूसरे देशों से रिश्ते हमारे हितों और सुरक्षा को खतरा हो सकता है। संसद में पाँच घंटे की बहस के बाद एक सौ में से चौवन सांसदों में इस फैसले के पक्ष में तो वहीं सतहत्तर सांसदों ने इसके विरोध में वोट दिया। सरकार ने बताया कि नए कानून में कुरान या किसी भी धार्मिक ग्रंथ को फाड़ना, जलाना और सार्वजनिक रूप से उसका अपमान करना या वायरल होने के लिए उसको वीडियो बनाना प्रतिबंधित हो गया है। डेनमार्क डेमोक्रेट्स पार्टी के लीडर इंगर स्टोजबर्ग ने कहा, इस फैसले के लिए इतिहास में हमारी निंदा होगी। सवाल यह है कि क्या अभिव्यक्ति की आजादी पर बैन हमने तय किया है या बाहरी ताकतों ने हमसे ऐसा करवाया है। इस कानून को तोड़ने वालों को दो साल जेल की सजा और जुर्माना लगाया जाएगा। स्वीडन में भी कुरान को जलाए जाने पर रोक लगाने को लेकर चर्चा चल रही है।